Welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं Chana dal gosht. Chana dal gosht बहुत फेमस डिश है, जो सभी को बहुत पसंद आता है और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कप दाल को, चने दाल को हमने एक घंटा पहले धो के भिगो के रख दिया था। अब हम डायरेक्ट कुकर में अपने ऐड कर देंगे। हम पहले अपने दाल को बॉयल करेंगे। हाफ़ टी स्पून नमक हमने इसमें डाल देना है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। ये तीन हरी मिर्ची को हमने स्लिट करके डाल दिया है। छोटा सा प्याज हमने बड़े बड़े टुकड़ों में कट करके डाल दिए हैं। क्वार्टर टी स्पून हल्दी हमने ऐड कर दिया है। और अदरक लहसुन का थोड़ा सा हमने पानी इसमें ऐड कर दिया है, करीब एक टीस्पून के बराबर। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी हमें इतना डालना है कि हमारे दाल अच्छे से पक जाए। अब इसको हम दो सीटी में अच्छे से कुक कर लेंगे। अब मेरे कुकर गर्म हो चुके हैं। हम उसमें सौ एम एल के करीब ऑयल ऐड कर देंगे। ये मस्टर्ड ऑयल है, आप किसी भी ऑयल में बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है Chana dal gosht. अब हमारे ऑयल गर्म हो रहे हैं, हम थोड़ा सा वेट करेंगे ऑयल के गर्म होने तक। हमारे ऑयल गर्म हो चुके हैं, कुछ खड़े मसाले हम ऐड कर देंगे। दो छोटी इलायची, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, तीन से चार लौंग, दो तेज़पत्ता, थोड़ी सी शाही जीरा, इसको हमने ऐड कर दिया है। अब हमारे खड़े मसाले चटकने लगे हैं, हम उसमें अपने प्याज को ऐड कर देंगे। ये दो मीडियम साइज़ का प्याज है। तो गोल्डन, लाइट गोल्डन तक इसको हम फ्राई करेंगे। हमारे प्याज लाइट गोल्डन कलर के हो चुके हैं। अब इसमें हम अपने गोश्त को ऐड कर देंगे। 500 ग्राम ये हमारा गोश्त है।
टू टीस्पून अदरक लहसुन इसमें ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन को अच्छे से हम इसी में मिक्स करके भून लेंगे। अब हमारे गोश्त का कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। क्वार्टर टी स्पून के बराबर हल्दी हमने ऐड कर दिया है। वन टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर, थ्री टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। नमक मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिए। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर देंगे, करीब दो टेबल स्पून के बराबर। अभी हमारे गोश्त पानी छोड़ेंगे। ये हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा गरम मसाला पाउडर हमने ऐड कर दिया। गरम मसाला पाउडर अभी हमें बाद में भी ऐड करना है। अब हम अच्छे से ढक्कन लगा के दो से तीन सीटी तक इसको कुक कर लेंगे। आप अपने गोश्त पे डिपेंड है। देखिए हमारा तीन सीटी में गोश्त गल गया है। अब इसको अच्छे से हम भून लेंगे। इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर हमने डाल के और खूब अच्छे से इसको भून लेना है। जब पूरे ऑयल ऊपर आ जाएंगे तब तक हमें भूनना है फुल फ्लेम पे। देखिए खूब अच्छे से हमारा गोश्त भुन चुका है। अब हम इसका थोड़ा सा तरी निकाल लेंगे। तरी हम इसलिए निकालेंगे कि जब हम दाल को ऐड करेंगे तो सारी चिकनाई ख़त्म हो जाएगी और फिर जब दाल को सर्व करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा देखने में। और हमारे इंडियन खाने में देखने में अच्छा लगता है, खूब तरीदार होता है, तभी लोगों को पसंद आता है।
देखिए हमारे दाल भी अच्छे से गल गए हैं। अब इसको थोड़ा से कलछुली से इसी तरीके से हम मैश कर लेंगे और अपने गोश्त में ऐड कर देंगे। अब अगर आपको और भी गाढ़ा खाना हो और पतला खाना हो, अब इसी स्टेज पे आप अपने पानी का अंदाज़ देख लीजिए। आपको और डालना हो डालिए, नहीं डालना हो तो यहाँ तक ठीक है। देखिए ये अभी पकेगा, पकने के बाद थोड़ा सा और थिक होगा। अब इसमें हम दो स्लिट किए हुए हरी मिर्ची डाल दिए हैं। अदरक लंबे कटे हुए अदरक हमने डाल दिया है। थोड़ी सी हरी धनिया ऐड कर दिए हैं। अब इसको धीमी आंच पे पाँच मिनट तक हम और पकाएंगे। देखिए अब हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं, दाल हमारे बहुत अच्छे से पक चुके हैं। अब उस पर हम थोड़ा सा बघार ऐड कर देंगे। ये प्योर घी का बघार हमने बना लिया था, अब इसको ऐड कर देंगे। थोड़ी सी हरी धनिया ऐड कर देंगे। लंबे कटे हुए अदरक हम थोड़ा सा और ऐड कर देंगे। और थोड़ा सा भुना गरम मसाला पाउडर हम ऊपर से डाल देंगे। अब हम सर्व करके दिखाएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलिएगा। आप हमारे वीडियो को देखें, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए हमने अपने तरी को देखिए अब हम डाल रहे हैं। देखिए कितना अच्छा लगने लगा है।